तो हेलो गाइस, Indian Polity यानी कि भारतीय राज्य व्यवस्था के 1000 प्लस प्रश्नों के मास्टर सीरीज का यह Part-4 है। इसमें हमने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड 50 क्वेश्चंस को लिया है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके आने वाले जितने भी परीक्षा हैं उनमें ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यादेश जारी कर सकता है। तो देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 123। आपको बता दें अध्यादेश यानी कि ऑर्डिनेंस जो है वो राष्ट्रपति का लेजिस्लेटिव पावर है, यानी कि विधायिका शक्ति है। प्रेसिडेंट इस शक्ति का प्रयोग तब करते हैं जब दोनों सदन की कार्यवाही स्थगित हो, ठीक है। और जो यह अध्यादेश जारी किया जाता है इसका मैक्सिमम पीरियड 6 महीना या 6 सप्ताह हो सकता है। 6 महीना तब होगा जब दो सदन की जो कार्रवाई शुरू होती है, दो सद, दो समय अगर मान के चलिए अभी लोकसभा की बैठक हुई और अगले 6 महीने तक बैठक नहीं हुई तो इन 6 महीने तक यह अध्यादेश जारी रह सकता है। लेकिन अगर सदन की बैठक हुई, लोकसभा या राज्यसभा किसी भी सदन की बैठक हुई, तो उसके बैठक होने के 6 सप्ताह के अंदर इस अध्यादेश को ख़त्म कर दिया जाता है, ठीक है। 6 सप्ताह के बाद अपने आप खत्म हो जाता है, नहीं तो बिल पास करवा के इसे ख़त्म किया जा सकता है। तो आपसे पूछा जाए कि अध्यादेश का जो पावर पीरियड होता है वो कब तक होता है, तो 6 महीने या 6 सप्ताह। और आपको बता दें कि संवैधानिक यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता है इस अध्यादेश के जरिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे। और 223 जो है वह राज्य के गवर्नर जो है वो अध्यादेश 223 अनुच्छेद 223 के अंतर्गत अध्यादेश राज्य के गवर्नर जारी कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हमारा, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रारंभ करने के लिए संसद के संसद के लिए एक सदन में कम से कम कितने सदस्यों द्वारा प्रस्ताव प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाना चाहिए? तो देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 25%, मतलब 1/4 मेंबर जब प्रस्ताव रखेगा तभी महाभियोग की जो प्रक्रिया है वो शुरुआत होगी। उसके बाद 2/3 बहुमत से, ठीक है, 2/3 बहुमत से बिल को पास कराने के बाद ही राष्ट्रपति का जो महाभियोग कंप्लीट होता है, राष्ट्रपति को हटाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति को प्रशासन तथा विधान विषय किसी विषय पर सूचना देना प्रधानमंत्री का कर्तव्य है? जो प्रधानमंत्री डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन जो प्रशासन चलाते हैं, देश की प्रशासन चलाते हैं, उन सभी विषयों पे जो राष्ट्रपति को सूचना देते हैं वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत देते हैं? तो अनुच्छेद 78, ठीक है, अनुच्छेद 78 के अंतर्गत जो प्रधानमंत्री है वो प्रशासन तथा विधान विषयक विषयों पर राष्ट्रपति को क्या करते हैं, सूचना देते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार किया जा सकता है? तो देखिए संघ की जो कार्यपालिका है ना, एग्जीक्यूटिव है ना, एग्जीक्यूटिव पावर जो है उसका एक्सपेंशन हम लोग संविधान के अनुच्छेद तिहत्तर के द्वारा कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, सामान्यतः पाँच वर्ष की समाप्ति के पहले लोकसभा को निम्नलिखित में से किसके द्वारा विकसित किया जा सकता है? विकसित यहाँ नहीं, यहाँ भंग किया जा सकता है, ठीक है। किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? मान के चलिए लोकसभा का पाँच साल कार्यकाल पूरा होने से पहले इसे भंग अगर करना चाहे तो कौन कर सकता है? तो इसे राष्ट्रपति कर सकते हैं प्रधानमंत्री की संस्तुति पे, ठीक है, संस्तुति पे, प्रधानमंत्री की संस्तुति पे राष्ट्रपति भंग कर सकते हैं लोकसभा को पाँच वर्ष की कार्यकाल पूरी होने से पहले। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं। और जो राज्यसभा होता है वो परमानेंट चैम्बर होता है, इसे स्थायी सदन क्यों कहते हैं? ठीक है, तो देखिए राज्यसभा को स्थायी सदन कहने का कारण यह है कि इसे विघटित नहीं किया जा सकता और राज्यसभा भी कभी भी डिसॉल्व नहीं होता है। हर दो साल में वन तिहाई मेंबर इसके क्या हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं और उतने मेंबर फिर आते हैं। तो ये कंटिन्यूअस बॉडी है, चलते ही रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्यसभा में राज्यों को स्थान किस प्रकार दिए गए हैं? तो देखिए राज्यसभा में राज्यों को जो स्थान दिया गया वह उनकी जनसंख्या के अनुसार दिया गया है। वहीं यूनाइटेड स्टेट की बात करें तो वहाँ हर स्टेट को, ठीक है, यहाँ पे जैसे हमारा टोटल स्टेट जो है उसको पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग दिया गया है राज्यसभा में स्थान, लेकिन यूनाइटेड स्टेट में हर स्टेट को दो सीट दिया गया है, ठीक है। पॉपुलेशन किसी का कम है तो भी दो सीट और ज़्यादा है तो भी दो सीट, लेकिन हमारे भारत में पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या के अनुसार राज्यसभा में उनका प्रतिनिधित्व दिया गया है, याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, किस राज्य का लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो देखिए सबसे अधिक जो है वह है उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे कुल लोकसभा की सीटें जो है वह अस्सी है और राज्यसभा की सीटें जो है वह इकतीस है, जो कि भारत में सबसे अधिक है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, लोकसभा के कितने स्थान मध्य प्रदेश राज्य के लिए निर्धारित है? तो देखिए उसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 29। कुल 29 स्थान जो है सीट है जो मध्य प्रदेश राज्य के लिए निर्धारित किए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की संप्रभुता क्या है? भारत की संप्रभुता किसमें निवास करती है? संप्रभुता मतलब सोवरेनिटी, जो इंडिया की सोवरेनिटी है वो किसमें निवास करती है? तो यह भारत की जनता में निवास करती है, ठीक है। Option C is correct answer. Next question देखिए, राज्यसभा में सरकार द्वारा प्रस्तुत किसी भी विधेयक के गिर जाने का अर्थ क्या होता है? अगर राज्यसभा में सरकार के द्वारा कोई भी विधेयक गिर जाता है, वहां पे उसे गिरा दिया जाता है, तो इसका क्या मतलब निकलता है? इसका मतलब निकलता है कि राज्यसभा में सत्ताधारी दल का जो बहुमत नहीं है, ठीक है, बहुमत ना होने के कारण ही वो बिल वहां पे गिर जाता है या विधेयक गिर जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए कि भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो भारत में जो है वो लोकसभा है वो किसका प्रतिनिधित्व करती है? वो प्रतिनिधित्व करती है भारतीय जनता का। आपको पता है कि प्रत्यक्ष रूप से हम संसद का चुनाव करते हैं और उसे लोकसभा में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रूप बना के भेजते हैं। तो जो लोकसभा है वो किसका प्रतिनिधित्व करती है? वो डायरेक्टली भारत के जनता का प्रतिनिधित्व करती है। वहीं राज्यसभा अप्रत्यक्ष रूप से वहाँ पे चुने जाते हैं, उसके अलग प्रोसेस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियाँ समान हैं। कौन कौन से मामलों में लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियाँ समान हैं? तो देखिए, राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंध में, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में और राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग में, इन तीनों कंडीशन में जो लोकसभा है और राज्यसभा है उन तीनों दोनों की शक्तियाँ समान हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर से याद रखेंगे। और इन इस सीरीज में जो भी क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं वो बहुत ही अच्छे लेवल के, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हैं। वो आपको एक नॉर्मल पुलिस एग्जाम से लेके आपका एक पीसीएस एग्जाम तक के सारे क्वेश्चन इससे कवर हो जाएंगे। चलिए देखिए, यदि सरकार राज्यसभा में पराजित हो जाए तो क्या होता है? तो देखिए, अगर सरकार राज्यसभा में पराजित हो जाए तो कुछ नहीं होता है, ठीक है। राज्यसभा में पराजित होने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संसद या स्लाइस विधानसभा के किसी सदस्य की सदस्यता तब तक स, स, तब समाप्त समझी जाती है यदि वह बिना सदन को सूचित किए अनुपस्थित रहता है, ठीक है। संसद या विधानसभा में अगर कोई भी सदस्य अनुपस्थित रहता है, कितने दिनों तक अनुपस्थित रहने पे उसकी जो सदस्यता है उसको समाप्त कर दी जाती है या समाप्त समझी जाती है, तो उसका राइट आंसर ऑप्शन है साठ दिन, यानी कि दो महीने अगर किसी सदस्य, कोई सदस्य अनुपस्थित है संसद में तो उसकी सदस्यता को समाप्त कर दी जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संसद का अधिवेशन आरंभ होने के कितने समय तक राष्ट्रपति द्वारा कोई अध्यादेश प्रभावी रहता है? तो <clears throat> संसद का अधिवेशन आरंभ होने के कुल कुल छः सप्ताह तक जो राष्ट्रपति के द्वारा एक सौ राष्ट्रपति के द्वारा जो अध्यादेश जारी किया जाता है वह वह मतलब कार्य में रहता है, उसके बाद वह क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है, ठीक है, उसका प्रभाव खत्म हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के लोकसभा अध्यक्ष, ठीक है, क्या होते हैं? मनोनीत होते हैं, चयनित होते हैं, निर्वाचित होते हैं। <clears throat> तो भारत के जो लोकसभा अध्यक्ष है उनका क्या किया जाता है, उनका चयन किया जाता है, ठीक है। लोकसभा चुनाव के बाद लोकसभा के द्वारा ही भारत के लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ आपके लिए एक सवाल है कि वर्तमान में भारत के लोकसभा अध्यक्ष कौन है, ठीक है, वर्तमान में भारत के लोकसभा अध्यक्ष कौन है, ये सवाल है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या संसद संविधान की आधारिक संरचना में परिवर्तन कर सकती है? जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है संविधान में, जो बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट जो दिया गया है उसमें क्या संसद परिवर्तन कर सकता है, ये सवाल है। तो आपको पता है इसका आंसर नहीं, ठीक है। केशव नंदा भारती केस के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि अब बेसिक स्ट्रक्चर को आप फंडामेंटल राइट को भी संसद जो है उसको भी बदल सकता है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर यानी कि जो आधार आधारिक संरचना है उसमें परिवर्तन संसद नहीं ला सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, काम रोको प्रस्ताव का क्या अर्थ है? <clears throat> तो काम रोको प्रस्ताव का अर्थ है कि सरकार द्वारा की जा रही किसी कार्यवाही या चलाई जा रही किसी योजना को रोकने की मांग करना, ठीक है, या वैसा प्रस्ताव होता है जिसके जरिए ओपोजिशन कोई चलाई जा रही योजना को रोकने की मांग करती है, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखिए, <clears throat> भारत में लोकसभा के अध्यक्ष की स्थिति किसके समान है? तो भारत में जो है वह लोकसभा की जो स्थिति है वह ब्रिटिश अध्यक्ष के समान है, ठीक है, ब्रिटिश अध्यक्ष के समान है भारत के लोकसभा अध्यक्ष की स्थिति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो लोक लेखा समिति का अध्यक्ष जो है वह विपक्ष का नेता होता है। Very important question, very very इसको मार्क कर लेंगे। लोक लेखा समिति का अध्यक्ष विपक्ष का नेता होता है। आपका सवाल है, आपको बताना है कि वर्तमान में अभी लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आम चुनाव के बाद अल्पकालीन अध्यक्ष, ठीक है, अल्प चुनाव के बाद जो अल्पकालीन अध्यक्ष है वो उस चार ऑप्शन है, ये बताना है आपको इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए इसका राइट आंसर है लोकसभा का श्रेष्ठतम सदस्य होता है, ठीक है। जो प्रोटेम स्पीकर जो होते हैं ना, अल्पकालीन अध्यक्ष, जब तक अध्यक्ष को रेगुलर रूप से परमानेंट रूप से जब उसका निर्वाचन नहीं होता है तब तक के लिए जो अध्यक्ष चुना जाता है उसको कहते हैं प्रोटेम स्पीकर। तो वो कौन होते हैं? वो होते हैं लोकसभा के श्रेष्ठतम श्रेष्ठतम सदस्य होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 26 जनवरी 1950 से उन्नीस सौ बावन तक प्रथम संसद के दोनों सदनों के गठन तक संसद के रूप में कौन कार्य करता रहा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, संविधान सभा का अंतरिम संसद के रूप में, ठीक है। संसद जो संविधान सभा का जो संविधान सभा जो अंतरिम संसद था वही 26 जनवरी 1950 से उन्नीस सौ बावन तक प्रथम संसद के दोनों सदनों के गठन में गठन तक संसद के रूप में काम करता रहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विनियोग विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है? ठीक है, इसका क्वेश्चन है कि विनियोग विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में दी गई है? तो यह अनुच्छेद 114 में दी गई है, ठीक है। आपको बता दें विनियोग विधेयक मतलब एप्रोप्रिएशन बिल, यह होता क्या है? यह होता है सरकार द्वारा संचित निधि से रकम निकासी की मंजूरी दिलाने के लिए जो प्रस्तुत किया जाता है विधेयक, उसी को हम लोग विनियोग विधेयक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है? ठीक है, जो यूनियन जो जुडिशियरी है उसका उल्लेख कहाँ दिया गया है? तो भाग पाँच में दिया गया है, ठीक है। यूनियन जुडिशियरी, भारत का जो जुडिशियरी सिस्टम है ये यूनिटरी है, मतलब आप जब जीरो लेवल से उठा के देखेंगे, मजिस्ट्रेट लेवल से उठा के देखेंगे, डिस्ट्रिक्ट लेवल से उठा के देखेंगे सेंट्रल लेवल तक, तो ये यूनिटरी है, बटा हुआ नहीं है। स्टेट का अपना जुडिशियरी, सेंटर का अपना जुडिशियरी, ऐसा नहीं है, सब एक ही में जुड़ा हुआ है, सभी के तार एक में ही जुड़े हुए हैं, जीरो लेवल से अपर लेवल तक है, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, सब ऊपर से तक है, तो ठीक है। तो यह भाग पाँच में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? तो भारत के जो उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार जो दिया गया है वह दिया गया है संसद को, ठीक है, भारत के संसद को यह अधिकार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोकहित मुकदमा भारतीय न्यायपालिका निम्नलिखित में से किस अधिकारिता के अंतर्गत है? तो जूरिस अधिकारिता का मतलब होता है फ्रेंड्स जुरिस्डिक्शन। तो जो <clears throat> इंडियन जो जुडिशियरी है, ठीक है, इंडियन जुडिशियरी है, किस जुरिस्डिक्शन के अंतर्गत लोकहित मुकदमा आता है? तो यह आता है अपीलिट, ठीक है, अपीलिट जुरिस्डिक्शन के अंदर, यानी कि अपीलीय अधिकारिता के अंतर्गत लोकहित मुकदमा आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो मैंने ये दिखाया, ये क्वेश्चन 27 नंबर क्वेश्चन, ये बिहार और यूपी दोनों पीसीएस में पूछे गए सवाल है ये, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, परंपरा के अनुरूप राज्यपाल की नियुक्ति करते समय राष्ट्रपति, जो परंपरा जो ट्रेडिशन चल रहा है उसके अकॉर्डिंग जो राज राज्यपाल की नियुक्ति करते समय राष्ट्रपति क्या करते हैं? तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से एक्चुअली वो लोग सलाह लेके, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह लेके राज्यपाल की नियुक्ति करते। तो यहाँ जो तीन ऑप्शन दिया है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करता है, तो ये गलत है। दूसरा जो है राज्य के मंत्रिमंडल से परामर्श करता है, ये भी गलत है। और राज्य के मुख्यमंत्री से परामर्श करता है, ये भी गलत है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, उपरोक्त, उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत की संघीय व्यवस्थापिका, ठीक है, को किस नाम से जाना जाता है? तो जो भारत की वो जो संघीय व्यवस्था व्यवस्थापिका जो है वह संसद के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद का लोकप्रिय सदन कौन है? तो संसद का जो लोकप्रिय सदन है वह है लोकसभा, ठीक है, लोकसभा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी? तो यह अनुच्छेद 79 यानी कि उन्नासी में कहा गया है, ठीक है, यह उन्नासी में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी। Lok Sabha, Rajya Sabha plus president equal to parliament, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन असत्य है? जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से कौन गलत है वो बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, ठीक है, तो यह जो है वो असत्य है, ठीक है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है, अस्थायी नहीं है, वो अस्थायी परमानेंट चैम्बर है, परमानेंट बॉडी है, ठीक है, वो डिसॉल्व नहीं होता है। नेक्स्ट है, अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रही? तो अस्थायी संसद के बारे में अभी ऊपर में मैंने आपको बताया वह भारत में कब तक अस्तित्व में रही, तो 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक, ठीक है। उसके बाद चुनाव होता है, उसके बाद रेगुलर जो पार्लियामेंट का गठन होता है, संसद फिर अस्तित्व में आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत की संचित निधि से धन निर्गम पर किसका नियंत्रक है, नियंत्रण है? तो देखिए भारत की जो संचित निधि है, कंसोलिडेटेड फंड है, उस पर संसद का नियंत्रण है, ठीक है। किसका नियंत्रण है? ऑप्शन डी, संसद का नियंत्रण है। नेक्स्ट प्रश्न है, संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है, तो जो संघ है यूनियन एग्जीक्यूटिव की पावर किसमें निहित है? तो यह निहित है राष्ट्रपति में, ठीक है। हेड होते हैं नॉमिनल हेड ही, नाम मात्र के हेड होते हैं, लेकिन मेन हेड एग्जीक्यूटिव हेड कौन होते हैं? तो वो होते हैं राष्ट्रपति, ठीक है। संघीय और न्यायपाल कार्यपालिका के नॉमिनल यानी कि नाम मात्र के हेड कौन होते हैं, मुख्य कौन होते हैं? राष्ट्रपति, आप याद रखेंगे। लेकिन वास्तविक पावर किसके पास होता है? वास्तविक पावर प्रधानमंत्री के पास होता है संघीय कार्यपालिका का। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भारत का राष्ट्रपति होता है, तो भारत का राष्ट्रपति क्या है? तो वह राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। जो किसी भी कंट्री है, मतलब अपनी कंट्री है, अपने कंट्री का वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, ठीक है। क्या है? संवैधानिक अध्यक्ष है। नेक्स्ट देखिए, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। तो भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से संसद द्वारा हटाया जा सकता है, महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा, ठीक है, महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा उसे हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के राष्ट्रपति को कार्य अवधि की समाप्ति के पूर्व भी पद से हटाया जा सकता है। तो चार ऑप्शन है, इसमें बताना है आपको कि सही कौन है। तो देखिए इसका सही है महाभियोग द्वारा, ठीक है। पूरी कार्यकाल कंप्लीट होने से पहले भी राष्ट्रपति को महाभियोग यानी कि इम्पीचमेंट के द्वारा हम उन्हें पद से हटा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो जो राष्ट्रपति है उनके शपथ का उल्लेख जो है वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 60 में दिया गया है, अनुच्छेद 60 में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हों तो उस स्थिति में उनके कार्यभार को कौन ग्रहण करता है? तो देखिए ऐसे स्थिति में सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वही इनके पद को ग्रहण करते हैं और उनके कार्यभार को संभालते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व निम्न में से कौन उपराष्ट्रपति नहीं थे? तो इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है ऑप्शन डी ज्ञानी जैल सिंह, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के चौथे, ठीक है, भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के जो चौथे राष्ट्रपति थे वो थे वीवी गिरी। कौन थे? वीवी गिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसम्मति से चुने जाने का अभी तक एकमात्र उदाहरण है, ठीक है। सर्वसम्मति से चुने गए कौन एक राष्ट्रपति जो पूरी सर्वसम्मति से चुने गए थे, वो एक एकमात्र उदाहरण इसका कौन है? तो नीलम संजीव रेड्डी जो है वह सर्वसम्मति से चुनी गई थी और एक यह एकमात्र उदाहरण है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे आप। पूछा गया क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता है? ये चार ऑप्शन, इसमें से किसे राष्ट्रपति जो है वो नियुक्त नहीं करता है? तो राष्ट्रपति जो है योजना आयोग के जो होते हैं वाइस चेयरमैन, उसको नियुक्त नहीं करते हैं। ठीक है, योजना आयोग को राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए चौदह। ठीक है, चौदह सदस्यों को नामित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त नहीं है कि वह, ठीक है, कि वह न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए। न्यायालय के न्यायाधीश को इम्पीचमेंट यानी कि महाभियोग की प्रक्रिया से हटाई जा सकती है, लेकिन हाँ उनकी जो नियुक्ति होती है वो हाँ राष्ट्रपति ही करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान के अनुच्छेद 124 के अंतर्गत राष्ट्रपति निम्नलिखित में से क्या कर सकता है? तो देखिए इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कर सकता है। किसके तहत? अनुच्छेद 124 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या होता है? तो देखिए राजनीतिक जो शब्दावली है उसमें शून्यकाल का अर्थ अर्थ होता है प्रश्नोत्तर सत्र। ठीक है, प्रश्नोत्तर सत्र, क्वेश्चन सेशन। तो देखिए एक्चुअली आपको बता दें कि शून्यकाल जो है ना वह दोनों सदन में राज्यसभा या लोकसभा की जो कार्यवाही होती है और उसका जो लिखित किस तरीके से इसकी कार्यवाही चलेगी, जो लिखित वहाँ पे रिकॉर्ड है उसमें कहीं भी शून्यकाल का जिक्र नहीं है। ठीक है, ये भारत का ही इन्वेंशन किया गया ये शून्यकाल है और इसे न्यूज़पेपर, रिपोर्ट, टीवी के जरिए ही ये शून्यकाल का नाम दिया गया है। इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न को उठाया जाता है अपोजिशन के द्वारा, उस पर ध्यान आकर्षित किया जाता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन लोकसभा तथा राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन में सभापति करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी स्पीकर। ठीक है, जो लोकसभा के स्पीकर है वही जब लोकसभा और राज्यसभा दोनों की संयुक्त अधिवेशन होती है तो उनमें सभापति करने का अधिकार राष्ट्रपति लोकसभा के स्पीकर को दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, सदन में किसी सदस्य को मातृभाषा में बोलने की अनुमति कौन प्रदान करता है? तो सदन में जो है किसी सदस्य को मातृभाषा में बोलने की अनुमति लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वही प्रदान करता है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे Part-4 के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस। ये पुलिस से लेके आपके पीसीएस लेवल तक सभी एग्जामिनेशन के लिए ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। आप इस क्वेश्चन को देख के आप समझ भी गए होंगे, ये क्वेश्चन एवरेज से ऊपर लेवल के क्वेश्चंस थे, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस थे। आप इनको जरूर अच्छे से पूरी दो बार कंप्लीट करके जाएं, आपके एग्जाम में क्वेश्चंस नहीं छूटेंगे। तो चलिए आज के वीडियो का लास्ट पार्ट जो कि क्विज होता है, इसमें आपसे मैंने जो क्वेश्चन पूछता हूँ, आज का क्वेश्चन है कि ईवीएम, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इसका प्रयोग भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम किया गया था और कब किया गया था? ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु, नागालैंड या कर्नाटक। ठीक है, ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु या नागालैंड, ठीक है, या कर्नाटक, ठीक है, और कब किया गया था? ये दोनों आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और ये वीडियो आपको कैसा लगा वो भी आप हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।